कि यह जुआ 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 ठीक हम स्टार्ट करते हैं गुड मॉर्निंग एवरिवन कल हमने AutoCAD में Coordinate System देखे थे जिसमें पहले था Absolute Coordinate System Second था Relative Rectangular and Third was Relative Polar Coordinate System Absolute में क्या देखा था जो हमारा Origin है वो 00 ही रहता है और जो भी हम measurement करेंगे coordinates के तो वो 00 से रहेंगे Absolute इसमें consider गर अभी यहाँ पे point है तो जो भी distance एक horizontal X रहेगा और horizontal Y तो इस point के coordinates रहेंगे relative rectangular में क्या देखा था जो भी coordinates हम देखेंगे जिसके भी measure करना है तो वो last point से हमारा origin रहेगा और polar method में हमने angle लेका था और जो भी आपको use करना है polar method में तो उसके लिए एक formula रहता है at direct length greater than greater than की sign और angle जो भी 0 degree रहेगा सीधा उपर जाना है vertical 90 degree left side जाना है तो 180 degree रहेगा और नीची की तरफ जाना है तो 270 degree रहेगा और जो भी बीच में का वगर जो angle रहेगा तो आपको X axis से positive axis से major करना है anti clockwise direction में okay तो आज हम 4th method भी देखेंगे line draw करने की okay line select करो या फिर enter करो उसके बाद कहाँ पे भी आप click कर सकते हो okay और mouse से आप direction देके distance दे सकते हो अभी मैंने यह इस direction में consider करूँ है 30 का distance देता हो 30 enter किया okay उसके बाद यह direction में जाना है मुझे 5 का distance देता हो enter किया okay उसके बाद आपको consider करो straight horizontal या फिर vertical line निकल लिए तो उसके लिए आपको ortho के लिए effect shortcut किये है तो मैं क्या करता हो यहाँ पर effect प्रेस करता हो तो यह vertical हो गई या फिर इस direction में लोगी तो horizontal हो जाएगी okay तो mouse से आप direction change कर सकते हो अभी मैंने effect फिर से प्रेस किया तो यह ortho mode on off हो जाएगा okay यहाँ से भी आप on off कर सकते हो तो यहाँ से भी आप on off कर सकते हो ortho mode उसके बाद ok ऐल end erक प्रेस करता हो फिर से यहाँ पर क्या पूप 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 पूच रहा है मैंने यहाँ पर first point click किया उसके बाद यहाँ पर second point click करता हो उसके बाद यहाँ पर third point click करता हो यहाँ पर option देखोगी 2 options आ रहे close and undo तो इसमें से आप कौन से भी पहला लेटर टाइप करोगे तो वो command automatically start हो जाएगे मैं C enter करता हूँ तो यह क्या होगा close हो जाएगा फिर से मैं L align start करता हूँ मैंने 3 point लिख किया अभी मैं U enter करता हूँ तो यहापे क्या होगा undo हो जाएगा या फिर आप ctrl z भी कर सकते हो L enter 1st point, 2nd point, 3rd point या फिर आप इस पर click भी कर सकते हो close या फिर undo पर या पर मैं close पर click किया तो यहापे इसे close हो जाएगा अभी आपको पूरा select करना है तो आपको क्या press करना पड़ेगा ctrl a ctrl a प्रेस किया मैंने और delete करता हो ctrl a मतलब ctrl all next option है polyline का line के लिए shortcut क्या देखा L enter polyline के लिए pl enter pl enter किया मैंने same या पर start point पूछ रहा है या पर मैंने start point दिया 2nd point देता हू 3rd point, 4th point अभी आप नीचे option देखा हो किया आर्क आ रहा है close half width length undo and width तो सबसे पहले मैं arc select करता हो या फिर आप a enter भी कर सकते हो तो या पर यह arc start हो गई फिर से मैं line में जाता हो next option है close का close select किया तो यह close हो जाएगा फिर से pl enter करता हो 1st point 1st point क्लिक किया 2nd point 3rd point आप length भी देख सकते हो जो भी आपके value वह गिर रहेगी उसके बाद undo का option है half width और width दोनों same ही है दोनों में difference देखते है क्या है 1st point मैंने click किया 2nd point 3rd point half width मैं जाता हो half width मैंने select किया यहाँ पर मैं half width 10 enter करता हो उसके बाद ending half width मैं 50 enter करता हो तो जब आपने 10 दिया था यह 20 हो जाएगा half width मैं आपको half distance देना है तो वह double हो जाता है और यहाँ पर मैंने 50 दिया था तो यह 100 हो जाएगा यहाँ सेक हमें distance नहीं मिलेगा पर एक छोटी line निकलते हैं यहाँ पर देखोंगे तो यहाँ 50 का distance है तो half width मैंने half distance दिया तो वह double हो जाएगा 10 दिया तो 20 हो जाएगा 20 दिया तो 40 हो जाएगा आपको दो distance देने पड़ते हैं आप same भी distance दे सकते हो या फिर different भी दे सकते हो first point मैंने click किया अब यहाँ पर फिर से मैं half width में जाता हो यह मैं 0 कर देता हो 0 enter 0 enter अभी मैं width में जाता हो width select किया मैंने starting width मैं अभी यहाँ पर मैं 10 देता हो 10 enter और ending में 50 enter करता हो तो जो भी आप distance दोगे वो total distance रहेगा यहाँ से यहाँ तक 10 है और यहाँ से यहाँ तक 50 है तो यह mostly width का जो option हो आप arrow बनाने के लिए use कर सकते हो देखते है arrow केसे बनाना है यहाँ पर मैं start point पर click करता हो width में जाता हो starting width में 0 enter करता हो ending width में क्या करता हो 50 enter उसके बन मैं effect on करता हो तो यहाँ पर यह क्या हुआ triangle create हो जाएगा अभी मैं फिर से width में जाता हो और width में अभी 3 enter करता हो starting width भी 3 देता हो ending भी 3 देता हो तो यहाँ पर आप देखोगे तो यह arrow create हुआ है तो यह से आप कर सकते हो next option है circle circle के लिए आपको c enter करना पड़ेगा तो मैं c enter करता हो center point दिया और आपको radius देनी पड़ेगी 30 enter अभी आप यह आप zoom in कर सकते हो scroll आगे करके या फिर mouse का middle button जो रहेगा वह दो बर प्रेस करो तो मैं क्या करता हो mouse का middle button दो बर प्रेस करता हो तो यह fit to screen हो जाएगा या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो top पे मैं यहाँ पर क्लिक किया तो ऐसे भी fit to screen हो जाएगा next option है circle with diameter center point देता हो और diameter देना आपको मैं diameter 100 देता हो तो यहाँ पर आप major कर सकते हो यहाँ से radius का option है इसको मैंने radius दीती और यहाँ पर diameter दिया था 100 का तो यह 100 का diameter है और यहाँ पर radius 30 की है अभी इसके जो dimensions है यह आपको बढ़ाना है तो इसके लिए आपको setting करने पड़ती है setting के लिए आपको d enter भी कर सकते हो या फिर d space bar भी दबा सकते हो space bar easy पड़ जाता है space bar यूज करो d enter करने के बाद क्या होगा dimension style manager में आप आ जाओगे यहाँ पर dimension style manager है यहाँ पर मैं modify में जाता हूँ यहाँ पर अलग अलग अपको options मिल जाएगे अलग अलग settings है text की settings है मतलब इसका जो text है आपको बढ़ाना है तो यहाँ पर text के height का option है यह मैं 3 कर देता हूँ color अगर आप change कर सकते हो इसमें से उसके बाद arrows आपको बढ़ाना है तो यहाँ पर symbols and arrows का option है same यहाँ पर arrow size का option है यह मैं 3 कर देता हूँ ok यहाँ पर set current का option है set current मैंने click किया और close करता हूँ तो यहाँ पर इसके text और arrow की size बढ़ गई है फिर से देखते है space bar दबाया है मैंने यहाँ फिर आप enter भी दब सकते हो modify press किया symbols and arrows में यहाँ पर 10 कर देता हूँ text में यहाँ पर मैंने 10 किया ok set current करो और उसके बाद ही close करो इसे आप उसके dimension के height होगे बढ़ा सकते हो next option है two point का मैं सबसे पहले एक line बनाता हूँ effect मैंने off किया two point first point second point ok उसके बाद three point same first point second point देना है और तीसरा point देना है तो तीनम में से यह pass हो जाएगा fourth option है tangent tangent and radius tangent radius में आपको first line select करने है second line और radius देनी है अभी यह पर में radius में 20 देता हूँ तो यह circle इसको tangent हुआ है और इसके जो radius है वो 20 है okay आप line या फिर circle भी select कर सकते हो एक line एक circle दो circle भी select कर सकते हो यह circle में ने select किया और यह circle और radius में 30 देता हो तो यहसे हो जाएगा next option है tangent and tangent okay अब 3 circle select कर सकते हो 3 line select कर सकते हो 2 line 1 circle select कर सकते हो okay तो यह 3ों को tangent हो जाएगा यहाँ पर 2 circle 1 line यह 3ों को इसे tangent हो जाएगा इसके radius जो है वो automatic calculate कर देता है tangent मतलब क्या है वो एक ही point पर touch हो जाएगा बाहर की तरह ctrl A and then delete next option है arc के arc के लिए shortcut है A enter अभी arc से लोग select कर होगे तो यहाँ पर अलगअ-लग options आएगे start point यहाँ पर क्या पूछ रहा है specify start point of arc मैंने consider को यहाँ पर start point देता हो second point देता हो और यह third point देता हो तो यह three point arc हो गया यहाँ पर three point arc का option है first point, second point and third point next option है start, center and end point यहाँ आप mostly radius होगे देखे कर सकते हो मैं यहाँ पर मैं 10 की radius देता हो door वगरे बनांकने के लिए यह use कर सकते हो start, center and end यह start point देता हो इसके बाद center point देता हो और end point देता हो तो इसे quarter circle हो जाएगा effect में off करता हो फिर से देखते है start point यहाँ मैंने center point देता हो और इसके बाद याप याप कुन से भी तरफ end point दे सकते हो next option है start, center and angle start point यहाँ मैंने center point दिया और angle मैं अभी 180 देता हो तो यह जो angle रहेगा वह ऐसे रहेगा start point से center point अग end point से center point अग फिर से दिखते है start point, center point और angle मैं अभी 60 degree देता हो 60, enter तो मैं यह start point से center pointer और center point से end point के client दो करता हूँ उसके बाद यहाँ पर angular option है यह angular option मैंने select किया यह line select करता हूँ और यह line और इन दोनों के बीच में जो angle रहेगा वह 60 degree है okay next option है start center and length अभी length जो रहेगी वह quad length बोलते है इसको मतलब यह point से यह point तक यह straight जो line रहेगी यहां से यह तक यह जो भी distance रहेगा तो वह distance की length हमें इसमें देने यह start center and length start point यह मैंने center point देता हूँ और length में भी 12 देता हूँ 12 enter तो यह जो length है आप यहां से aligns option से measure कर सकते हूँ first point and second point यह जो distance है यह 12 का है next option है start end angle start point यह मैंने end point देता हूँ और angle में भी यहां पर 180 देता हूँ तो यह semicircle create हो जाएगा start point से center point और center point से end point तो यह जो angle है वो 180 degree है next option है start end direction start point यह मैंने end point दिया और direction आपको यह direction में चाहिए या फिर यह direction में आपको click करना पड़ेगा next option है start end radius start point end point radius अब distance दे सकते हो या फिर click भी कर सकते हो 10 दिया तो यह quarter circle हो जाएगा next option है center start and end center point यह मैंने start point and end point end point अब कहा पर भी दे सकते हो आपको तो basically आपको anti clockwise ही ड्रॉव करना है start point sorry center point start point end अब आपको consider को clockwise ड्रॉव करना है तो आपको control प्रेस करना पड़ेगा तो यहा पर मैंने control प्रेस किया और यहा पर आपको इसे click करना पड़ेगा next option center start and angle center point start point and angle same option है सिर्फ center point आपको पहले देना है center start and length center point start point and length length में आप अभी 10 देता हूँ तो यह यह point से यह point टक हुआ यहां से यहां तक आप major कर सकते हो next option है continue का continue में last point जो रहेगा वहां से continue हो जाएगी हरक तो अभी मैंने यह line draw की है यह first point है और यह last point है end point अभी मैं continue select करता हूँ यहां पर आप देखे होगी तो यह last point से यह R continue हो रही है Ctrl A and delete next option है rectangle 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 के लिए R E C आपको enter करना पड़ेगा R E and C enter first corner point मैंने यहां पर अभी क्लिक करता हूँ यहां पर क्लिक किया तो यह free end हो जाएगा जिसमें dimensions आपने नहीं दिये आपको dimensions देना है तो आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर मैं पहला point लिक करता हूँ अभी यहां पर नीचे options आते हैं area, dimensions and rotation okay सबसे पहले area देखते हैं नीचे options आपको चाहिए तो आपको उसका पहला letter आपको type करना पड़ेगा और enter दबाना पड़ेगा तो मैं area के लिए a enter करता हूँ area कितना मुझे consider करो thousand देना है thousand दिया मैंने area उसके बाद आपको length देना या फिर width देना है वो select करना पड़ेगा उसके लिए आपको l enter या फिर w enter करना पड़ेगा तो मैं l enter करता हूँ उसके बाद क्या पूछ रहा है enter rectangle length तो मैं 20 की length देता हूँ तो यहाँ पर automatic rectangle create हुआ है जिसमें 20 की length है और area जो है thousand का है हम measure करते है यहाँ पर linear का option first point and second point यहाँ पर 20 की length है यहाँ पर आप जाओगे तो utilities में measure में area का option है area select कि हमेने first point second point third point fourth point और enter press करो तो यहाँ पर आप देखोगे तो area आ गया है thousand का और इसका perimeter है 140 का area thousand and perimeter 140 इसके automatic जो length यह रहेगी बीड़त रहेगी तो वह 50 आई है 50 multiply by 20 thousand का area क्या करना पड़ेगा फिर से देखते है rectangle में ने select किया first point आपको click करना है बाद में यह नीचे का option change हो जाएंगे first point में ने click किया अभी आपे area देखाता हमने next option है dimensions अभी आपको consider करो दोनों dimensions मालूम है length भी मालूम है width भी dimensions पे आप click करो dimensions में length देता हूं है 30 enter width देता हूं है 50 enter तो यह command अभी complete नहीं हुए नीचे दिख्या बता रहा है specify other corner point आपको कहाँ पे यह place करना है तो आपको देना है ok यहाँ पे यहाँ पे यहाँ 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 पे तो यहाँ पे मैंने अभी click किया अभी आप command के पूरे बहार आ गए हूं rectangle select करता हूं first point उसके बाद rotation का option है rotation मैंने select किया आपको angle लेना है मैं अभी 30 का एंगल लेता हूँ 30 enter उसके बाद सेम आपको area या फिर dimensions आप दे सकते हो या फिर आप click भी कर सकते हो dimensions में जाता हूँ 20 enter 40 enter या पर मैंने अभी click किया कि अलाइन में फर्स्ट पॉइंट सेकेंड पॉइंट यह 40 का डिस्टंस अमने दिया था एंगल हमने 30 का दिया था तो यह से आप rotation angle दे सकते हो अभी जब अभी मैं rectangle फिल से सिरेक करूंगा तो यह एंगल उसमें 30 का ही रहेगा तो वह आपको 0 करना है rotation में जाता हूँ यहाँ पर 0 enter करता हूँ यहाँ पर मैंने अभी click किया ctrl a and delete अभी next option से हम देखते है क्या है chamfer elevation fillet thickness and width ओके सबसे पहल है chamfer chamfer मेंने select किया chamfer में 5 enter करता हूँ अभी क्या पूछ रहा है second chamfer distance तो अब same भी दे सकते हो या फिर different भी दे सकते हो मैं 10 enter करता हूँ है first point and second point तो यह alternate रहेगा five ten five ten five ten five ten five ten यह five का है रेक्टैंगल से लेक किया chamfer में फिर से में zero कर देता हूँ जिरो एंटर जिरो एंटर जिरो एंटर में 100 करता हूँ और फिर से में rectangle करता हूँ तो अभी आप देखोगे तो दोनों में आपको difference कुछ नहीं मिलेगा तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा elevation अपने 100 दिया था तो वह आपको front view में दिखाई देगा तो यहाँ पर home का option है इस पर में click करता हूँ shift & middle click प्रेस करने के बाद आप rotate कर सकते हूँ तो यहाँ पर front view में देखोगे तो यह elevation में 100 mm ऊपर आया है यह 0 का elevation था और यह 100 का है फिर से मैं home पे click करता हूँ top view में जाता हूँ यह delete कर देता हूँ यह mostly 3D में आपको लगता है rectangle select किया elevation 0 enter next option है fillet का fillet select किया fillet में आपको radius देनी है 10 enter करता हूँ यहाँ पर radius आएगी 10 किये okay next option है thickness thickness में 10 enter करता हूँ तो यह भी आपको 3D में दिखाए देगा इसे अभी आपको यह wireframe में है यह जो model दिख रहा है आपको wireframe में दिख रहा है यहाँ से आप change कर सकते हो left click करना पड़ेगा और shaded with edges as a surface model create हुआ है okay rectangle select किया thickness में अभी 0 करता हूँ 0 enter और next option है width का width में 50 enter करता हूँ इंटर्वीव में पूछता है fillet और chamfer का difference क्या है basically distance chamfer में रहता है और radius जो रहती है वो fillet में रहती है पर main difference है वो है आपका जो stress concentration जो रहता है strength जो रहती है वो बढ़ जाती है fillet से और जो भी sharp corners और जो रहता है वो आप remove कर सकते हो chamfer में consider करो यह bolt है और यह hole है अभी यह आपको trim करना है तो इसके लिए आपको tr double enter करना पड़ेगा double enter करने के बाद यह मैं drag करता हूँ अभी consider करो यह hole है जिसमें आपको यह bolt insert करना है तो यहाँ पर जो sharp corners रहेंगे वो आप क्या कर सकते हो chamfer कर सकते हो easily यह part assemble करने के लिए तो यहाँ पर chamfer यूज किया जाता है chamfer के लिए यहाँ पर भी option है chamfer या फिर आप ch a enter कर सकते हो उसके बाद distance देना है distance में 5 enter करता हो second distance में 5 enter यह line select की मैंने और यह line same enter दबाद आओ यह line और यह line पहले की जो command है वो आपको फिर से repeat करने है तो आपको enter या फिर space bar दमाना पड़ेगा फिर से मैं space bar मैंने click किया distance मैंने already दिया है यह line और यह line same यह line और यह line अब यह पे यह पे यह पे मैंने chamfer यूज किया है तो जब आप यह insert करोगे यह मैं मूँ कर देता हूँ यह मैं मूँ कर देता हूँ मूँ करने के लिए आपको M enter करना पड़ेगा F8 प्रेस करता हूँ 1st point यह sorry M enter 1st point और यह 2nd point यहाँ पर hedge का option है hedge select किया मैंने यहाँ पर यहाँ पर hedging किया मैंने यहाँ से आप स्पेसिंग बढ़ा सकते हूँ यह हमारी प्लेट है और यह हमारा बोल्ट है easily insert करने के लिए हम क्या करते है chamfer create करते है sharp corner remove करने के लिए भी chamfer use किया जागता है अभी जब आप यह application में रहेगा use में रहेगा तो इसके chances रहते हैं यहाँ पर break होने के लिए तो हम क्या करते हैं यह जो part है copy करता हूँ co enter जहाँ पर breaking के charges रहते हैं वहाँ पर fillet use करते हैं तो यहाँ पर strength बढ़ाने के लिए आपको fillet use करना पड़ेगा fillet के लिए F enter करता हूँ उसके बाद radius का option नहीं नीचे radius यहाँ पर 0 रहेगी पहले आपको radius देना है radius select करता हूँ 5 enter first object and second object अब यहाँ पर यह total polyline थी तो इसको पहले break करना पड़ेगा तो इसके लिए shortcut है explode का यहाँ पर भी option है explode का x enter करना पड़ेगा सिर्फ एक जबना है explode सेलेक किया हम इने यह object सेलेक करता हूँ और यह object and enter फिर से F enter प्रेस किया हम इने radius के लिए r enter radius में 5 का देता हूँ first line and second line तो यहाँ पर automatic fillet आ जाएगी अभी यह line जो आपको extend करनी है तो इसके लिए shortcut है ex double enter और यह line सेलेक करता हूँ okay fillet T sorry fillet F enter किया हम इने radius में जाता हूँ radius में 5 enter करता हूँ यह line और यह line okay तो यहाँ पर गया होगा strength इसके बढ़ जाएगी तो यह advantage रहता है fillet का यह strength इतने बढ़ जाती है compare to first object तो हमने line देखा pole line circle arc rectangle उसके बाद move कमांड देखा था move के लिए enter करना है उसके बाद copy के लिए co enter फिर से देखता है यह दो options यह object आपको move करना है यह point के उपर तो M enter करता हूँ object select किया enter उसके बाद आपको base point देना है अभी यह base point देता हूँ select करता हूँ और यह point पर मैं click करता हूँ copy के लिए co enter object select किया enter base point दिया और यहाँ पर मैं click करता हूँ next option हमने रेखा था explode का explode के लिए आपको क्या करना है x enter करना है सिर्फ x enter यह object मैंने select किया enter यहाँ पर आप फिर से select करोगे तो यह separate हो जाएगा यह आप select करके delete करोगे तो total delete हो जाएगा उसके बाद हमने trim देखा था trim के लिए tr double enter है जो भी आप line select करोगे तो trim हो जाएगे tr double enter extend के लिए e x double enter okay control a delete next option है polygon का polygon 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 radius में देता हूँ 50 enter okay double middle click करना है fit to screen हो जाएगा अब यह circle के अंदर आया है तो हम check करते है तो क्या करता हूँ मैं c enter उसके बाद center अब circle यहाँ पर में click करता हूँ radius हमने 50 देती 50 enter यह बरबर circle के अंदर की दरफ आया है फिर से एक circle बनाता हूँ center point and radius 100 की polygon polygon select करता हूँ अभी मुझे pentagon बनाना है तो number of sides 5 enter किया center of polygon यहाँ पर पास में जाओगे तो यह center highlight हो जाएगा उसके बाद click करो अभी यहाँ पर circumscribe select करता हूँ circle के भार किदर circumscribe about circle उसके बाद specify radius of circle radius में अभी 100 देता हूँ 100 enter किया तो यह circle के बाहर की दरफ हुआ उके next option है ellipse polygon polygon के लिए effort मेंने on किया other point of axis में 100 100 यहां से तो यह यह जो हमने आर्क देखी थे यह वह circular आर्क थी यह जो आर्क है यह elliptical arc पे क्लिक करता हूँ तो यह elliptical arc create हो जाएगे next option है इसका cut section आपको दिखाने है spacing यहां से आप change कर सकते हो यहां पे अलग अलग पैटन्स आपको मिल जाएंगे brick pattern है concrete है spacing जैसे आप change करते हो वेसे आपको spacing मिल जाएगा उसके बाद यहां पे associative का option है यह on है तो यह मैं अभी पहले यहां पे मैंने off किया close करता हूँ दूसरा एक rectangle बनाता हूँ जिसमें associative का option on रखता हूँ यहां पे on था यहां पे अभी मैं इसकी boundary change करता हूँ move करता हूँ जरा तो यह जो hatching hatching था वहां पे ही रह गए और इसका change करता हूँ तो यह क्या होगा है automatically change हो जाएगा तो जब आपका associative option on रहता है तो वह change हो जाता है जैसे आप boundary change करते हो off में नहीं होगा यहां से आप फिर से off कर सकते हो next option है gradient का gradient में आपको दो colors मिल जाएंगे hatching में आपको एक ही color मिलता है दोनों में difference यह ही है यहां पर solid select किया मैंने यहां से आप अलग-अलग colors ले सकते हो यह वाला जो है वह हमने hatch में देखा gradient में आपको यहां पर दो colors मिल जाएंगे तो आप coloring के लिए वगर यूज़ कर सकते हो उन्होंने एक example बता है पानी water दिखा है आपे blue color and white color next option है boundary का boundary के लिए मैं अभी सबसे पहले line command select किया मैंने c enter अभी line command मैंने select किया तो यह आज आप select करोगे तो यह single select हो जाएगा Paul line select करता हो मैं c enter तो यह total select हो जाता है boundary option देखते हम क्या है boundary मैंने select किया यह option यहाँ पर option है Paul line का ok करता हूँ मैं क्या पूछ रहा है pick internal point यहाँ पर मैं internal point select करता हो और enter प्रेस किया अब यहाँ पर आप देखोगे तो यह मैंने select किया m enter करता हो first point and second point फिर से मैं select करता हो तो यह आपको एक boundary मिल गई है m enter first point base point लिया मैंने और बाहर की तरफ रख दिया तो यह हमारा पहला object है यह हमारा new created object है ok तो यह आपको boundary command में मिल जाएगी ctrl a and delete ok तो आज इतना ही देखते है जो भी doubts होगे रहेंगे आप मुझे पूछ सकते हो इसके मैं आपको exercise share कर दूँगा पहले tool की practice कर लो उसके बाद exercise ले लो ok thank you